चलो यूरो एसडी का बस एक मिनट का टाइम है। जैसे देखिए, जैसे अभी यहाँ पे देखिए किस हिसाब से मार्केट होगा। अभी देखिए यहाँ पे एक मिनट का टाइम बाकी है, हम क्या करेंगे, अगर इसके ऊपर जाएगा तो यहाँ पे हम लॉन्ग लगा के रखेंगे, जब यहाँ ऊपर जाएगा तो ट्रेड लग जाएगा और यहाँ पे हम सेल लगा के रखेंगे। यहाँ पे फिलहाल जो है ना कि तीन तीन न्यूज है, देखिए निकल रहा है नीचे, न्यूज़ जस्ट अभी पब्लिश हुई है। अभी मैं क्या बता रहा था आपको, यहाँ पे क्या करना था, आपको यहाँ पे सेल लगा के ऑर्डर रखना था यहाँ पे, और बाई ऑर्डर यहाँ पे लगा के रखना था। ऐसे मौके आप लोगों के सामने जो है डेली ऐसा मिलेंगे। देखिए छत्तीस पिप आ गया ना, अभी छत्तीस पिप में आप ऐसा समझिए कि अगर सौ डॉलर का भी आपका अकाउंट है, सौ डॉलर में मतलब चालीस डॉलर आराम से आपका प्रॉफिट हो जाता, सिर्फ एक मिनट में चालीस डॉलर प्रॉफिट। देखिए ये वाला क्या हुआ, यहाँ पे लगाते बाई और यहाँ पे लगाते सेल, सेल तो आया नहीं, बाई वाला हिट हो गया और बाई वाला आप लोगों के सामने यहाँ पे देखिए सोलह सत्रह पिप सत्रह अठारह पिप अभी चल रहा है। मिनटों में आपका समझ लीजिए कि चालीस पचास परसेंट का यहाँ से प्रॉफिट डन। तो जस्ट अभी देखिए आपके सामने यहाँ पे मजा आ गया, अड़तीस डॉलर का मूवमेंट। बस इतना अगर आपको मिल गया मूवमेंट बहुत है इसमें भी, ठीक है। तो ये न्यूज़ के बेस पे हम लोग जब यहाँ पर ट्रेड प्लान करेंगे तो बढ़िया प्रॉफिट अपने को होगा। हेलो दोस्तों, तो हम यहाँ पे बात करने वाले कि हम forex में कैसे न्यूज़ को फॉलो करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं, वो भी एक से दो मिनट में। इतना बढ़िया मूवमेंट आता है अगर आप न्यूज़ को फॉलो करेंगे। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको ट्रेड कहाँ पे प्लान करना है, कहाँ बाई ऑर्डर लगाना है, कहाँ पे सेल ऑर्डर लगाना है, कैसे स्टॉप लॉस भी आपको मैनेज करना है और टारगेट अपना जो है कैसे सेट करना है। यकीन मानिए सिर्फ मिनटों में आपका यहाँ पे बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। आप ये समझिए कि अगर आपका हंड्रेड डॉलर का भी अकाउंट है ना, तो बस एक ट्रेड आपको कम से कम तीस से चालीस डॉलर बस एक से दो मिनट में आपको यहाँ से प्रॉफिट करा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर आप देख लीजिए, आपको forex में अकाउंट बनाना पड़ेगा। अकाउंट बनाने के लिए डिस्क्रिप्शन में तीन ब्रोकर का लिंक आपको दिया हूं मैं, डू प्राइम का है, Exness का है, उसके बाद यहाँ पे आपको OctaFX का मिल जाएगा, किसी में भी आप कर सकते हैं। और अगर आपको मुझसे बात करनी है, हेल्प चाहिए आपको, तो Telegram पे आप जाइएगा, वहाँ पे यूजर नेम सर्च करिएगा surya ट्रेडिंग, ये स्पेलिंग आप देख लीजिए, ट्रेडिंग हेल्प, ठीक है, यही आप यूजर नेम डालिएगा। थोड़ा सा इधर उधर रहेगा, कहीं वन या, या फिर अंडर स्कोर रहेगा, मतलब कुल मिला के यही है कि आपको यही सेम टू सेम जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ यही आपको, क्योंकि Telegram में बहुत ज़्यादा आप फ्रॉड हो रहे हैं, तो थोड़ा सा भी अगर आप स्पेलिंग ध्यान नहीं देंगे तो आपके साथ गलत हो जाएगा। surya ट्रेडिंग हेल्प, यही आप यहाँ पे Telegram पे सर्च करके मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। अगर आपको अकाउंट बनाने में प्रॉब्लम आ रही है या फिर अगर आपको forex trading शुरू से सीखना है एकदम स्टार्टिंग से, तो कोर्स के बारे में आप मुझसे यहाँ पे बात कर सकते हैं, ठीक है। बाकी कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Surya trading tips dot com, उस पर जाके आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे स्ट्रेटजी की यहाँ पे बात करते हैं, कैसे हम forex में न्यूज़ को फॉलो करते हुए प्रॉफिट बनाएंगे, हमें कैसे और कहाँ पे ऑर्डर पहले से लगा के रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे सबसे पहले न्यूज़ अगर आपको यहाँ पे देखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए ये आपको इन्वेस्टिंग डॉट कॉम की एक वेबसाइट मिल जाएगी, इसको आपको ओपन करना है। आप इसका एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा आप, ठीक है। तो यहाँ आप देखिए एक आपको ऑप्शन मिल जाता है इकोनॉमिक कैलेंडर का, इस पर आपको आना है और यहाँ पे आप ये टाइमिंग सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके रखना है कौन सा, अगर आप इंडिया से हैं तो अपने हिसाब से देख लीजिएगा आप कौन सी कंट्री के हैं, तो वो आप अपना टाइमिंग यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको ये बता देगा यहाँ पे कि आज कितने बजे न्यूज़ आने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए यस्टरडे का है, उसके बाद ये टुडे का है, ये टुमारो का, मतलब कल के डेट का। कल अब यहाँ पे मार्केट क्लोज रहेगा तो ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पे। तो खैर यहाँ पे आज का देखते हैं, आज फ्राइडे है तो आज आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। देखिए रात के दो बजे न्यूज़ किसके लिए, कौन सी करेंसी के लिए, डॉलर के लिए है, ठीक है। आप इस चीज़ को आपको यहाँ पे देखना है और यहाँ पे इंपॉर्टेंस दिया गया है। अगर यहाँ पे थ्री स्टार रहेगा तो समझ लीजिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वन स्टार और टू स्टार को आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। आपको थ्री स्टार वाला यहाँ पे खोजना है। आप यहाँ पे टाइमिंग देख लीजिए, जैसे कि ये आपका सी एन वाई के लिए है, ये एन जेड मतलब न्यूजीलैंड जो डॉलर है उसके लिए यहाँ पे है, उसके बाद I N R के लिए यहाँ पे एक न्यूज़ है, ए यू डी के लिए, जे पी वाई के लिए, सी एन वाई के लिए यहाँ पे न्यूज़ है। टाइमिंग भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। I N R I N R के लिए न्यूज़ है, यूरो के लिए न्यूज़ है, लेकिन यहाँ पे स्टार पे आपको ध्यान देना, थ्री स्टार जो रहेगा वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा फ्लक्चुएशन मतलब मूवमेंट उसी न्यूज़ पे आ सकता है। अभी आज के डेट में देखेंगे तो कोई भी यहाँ पे थ्री स्टार नहीं दिख रहा है। तो हफ्ते में पाँच दिन रहते हैं ट्रेडिंग के, तो उसमें तीन चार दिन ऐसा आपको मिल सकता है जिसमें कि आपका ये थ्री स्टार वाला न्यूज़ रहेगा। देखिए यहाँ पे यस्टरडे कल की डेट का मैं प्रीवियस डेट का मैं आपको दिखाता हूँ, तो आपको यहाँ पे नीचे आ जाइए। देखिए यहाँ पे एक थ्री स्टार मिल गया आपको, ये सत्रह बज के पैंतालीस मिनट यानी शाम के पौने छः बजे, और किस करेंसी के लिए, यूरो के लिए है, ई यू आर के लिए है, ठीक है। अभी इसका मैं आपको मूवमेंट दिखा देता हूँ पहले, तो आप लोगों को थोड़ा सा यकीन होगा। और न्यूज़ कितने बजे है, आ, मतलब पाँच बज के पैंतालीस मिनट पे शाम में। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे यूरो सर्च करना पड़ेगा। यूरो आप ऐसा समझिए जैसे कि ये करेंसी पेयर है A U D C U D, जहाँ पे यूरो का भी पेयर मिल जाए, चाहे आपका वो पहले नंबर पे हो चाहे वो दूसरे नंबर पे हो। अगर आप यहाँ पे देखेंगे E U R A U D, E U R मतलब यूरो पहले नंबर पे है, यानी बेस करेंसी है, यहाँ पे भी बेस है, ये भी बेस है। और बाकी आप नीचे आएंगे तो कुछ पेयर ऐसे आपको मिल जाएंगे जिसमें कि कोट करेंसी यूरो हो सकता है। चलो यहाँ पे अभी कोई ऐसा करेंसी मैंने ऐड नहीं करके रखा हुआ है, तो आप किसी को देख लीजिए, यूरो जे पी वाई को आप पकड़ लीजिए, ठीक है। शाम के पौने छः बजे कल के डेट में, कल शाम पौने छः बजे का आप यहाँ पे चार्ट उठा के देखिए, ये देखिए ये शाम के पौने छः बजे का है, ये देखिए सत्रह, यहाँ पे टाइमिंग आपको नीचे दिखेगा सत्रह बज के पैंतालीस मिनट, ठीक है। ये आया सत्रह बज के पैंतालीस मिनट पे। ये मार्केट क्या हुआ था, पहले यहाँ पे चल रहा था, उसके बाद अचानक से यहाँ तक गया, उसके बाद फिर यहाँ तक आया। अब आपको यहाँ पे देखिए कितने पॉइंट का मूवमेंट इसमें दिया हुआ है। यहाँ से मार्केट पहले गया इधर तीस इकतीस पिप का, इधर तीस इकतीस पिप बहुत होता है, अच्छा। और यहाँ पे नीचे फिर कितना आया, साठ सत्तर पिप का मूवमेंट नीचे की तरफ यहाँ पे मिलता है मिनटों में, ये चीज़ें मिनटों में होती हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको अगर और भी न्यूज़ यहाँ पे दिखाता हूँ तो आप यहाँ पे देखिए, जैसे कि ये देखिए डॉलर के लिए न्यूज़ यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे कितने बजे, छः बजे का न्यूज़ है, कल के डेट का ही मैं बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए जो रिजल्ट आया ग्रीन में आएगा तो मतलब पॉजिटिव रिजल्ट है, और यहाँ पे अगर ये ग्रीन में आया तो पॉजिटिव है। बाकी और अगर आप देखिए यहाँ पे ये निगेटिव न्यूज़ है तो मार्केट क्या होगा कि वो डाउन जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे न्यूज़ पब्लिश यहीं पे ही होती है, जो भी रिजल्ट आना होता है, ठीक है।
तो यहाँ पे जैसे सीपीआई डाटा हो गया या फिर कुछ भी कुछ भी हो सकता है वो। तो यहाँ पे ये देखिए ये सब निगेटिव न्यूज आते आए थे यहाँ पे, उसके अकॉर्डिंग जो है कि सीएडी में अगर आप देखेंगे तो मूवमेंट वहाँ पे, क्योंकि ये टू स्टार है तो थोड़ा बहुत मूवमेंट इस टाइम मतलब छः बजे आ, मतलब डाउन गया होगा सीएडी का। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कितने बजे, देखिए यहाँ पे छः बजे एक न्यूज ये है और ये वाला इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद ये ये वाला इंपॉर्टेंट है, और पौने छः बजे ये वाला था, और एक और है यहाँ पे देखेंगे तो छः बजे ये तीन न्यूज है, और तीनों कौन से किसके लिए है, डॉलर के लिए है, ठीक है, तीनों डॉलर के लिए है। और यहाँ पे देखिए जैसे पब्लिश हुआ ये ग्रीन हो गया, यहाँ पे पब्लिश आएगा इस वाले कॉलम में, और यहाँ पे भी आएगा, देखिए ये भी ग्रीन आया, ये भी ग्रीन आया, तो मतलब तीनों जगह जो न्यूज है ना, क्या हुआ कि तीनों जगह पॉजिटिव हो, तो मतलब बहुत ही अच्छा न्यूज, एक ही टाइम पे तीन न्यूज, तीनों तीनों पॉजिटिव। अभी मान के चलते हैं कोई न्यूज रहेगा कि एक न्यूज निगेटिव आ जाएगा, दूसरा पॉजिटिव आ जाएगा, तो मार्केट डिसाइड नहीं करेगा कि मतलब हम किधर जाएं। मतलब हमें कुछ लोग एक न्यूज़ को फॉलो करेंगे तो क्या करेंगे, वो लॉन्ग करेंगे, मतलब मार्केट ऊपर ले जाना चाहेंगे। कुछ लोग सोचेंगे दूसरी वाली न्यूज़ तो निगेटिव है, उसके अकॉर्डिंग कुछ प्लानिंग करेंगे, तो मार्केट क्या होगा, एक बार ऊपर एक बार नीचे ऐसे करेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि अगर डबल न्यूज़ तो नहीं है किसी करेंसी पेयर में सेम टाइम पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कल के डेट में छः बजे किसके पेयर में आपको देखना पड़ेगा, डॉलर के पेयर में आपको यहाँ पे देखना है। ये देखिए आपको यहाँ पे वॉच लिस्ट में आना है और डॉलर आपको देखना है। देखिए एयूडी का का है यहाँ पे, यूरो है, उसके बाद यहाँ पे ये यूरो यूएसडी, ये क्योंकि यहाँ पे बाद में डॉलर है तो मतलब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मतलब इसमें भी मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, चाहे डॉलर पहले हो चाहे बाद में हो। इसको मैं आपको डिटेल में मैंने बताया हुआ है, कोर्स में जाके आप वहाँ पे देख सकते हैं अगर आप स्टार्टिंग से करना चाहते हैं। और हाँ, अगर आप कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं या फिर अगर आप मेरे लिंक से साइन अप कर लेते हैं, टेलीग्राम पे आप आके जो है ना कि बोल दीजिएगा, तो आपको क्या किया जाएगा, मेरे पर्सनल वाले ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा, जहाँ मैं ट्रेडिंग सिग्नल वगैरह देता हूँ। आपको क्या करना पड़ेगा, साइन अप करना पड़ेगा, मेरे लिंक से forex में अपना अकाउंट बनाना है। उसके बाद आपको टेलीग्राम पे आके टेलीग्राम ग्रुप पे आना है आपको, ठीक है। या फिर आप मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको Surya Trading Tips जो यूजर नेम है मैंने आपको दिया है, उस पर डायरेक्ट आके बोल सकते हैं सर मैंने अपने अकाउंट बना लिया है अपने आपके लिंक से और मैंने डिपॉजिट भी कर लिया है, तो आप मुझे ग्रुप में ऐड कर दीजिए, तो वहाँ से ऐड कर दिया जाएगा आपको, ठीक है। तो चलिए आप आगे की बात यहाँ पर करते हैं। यहाँ पर देखिए, चलिए क्या करना है कि आपको ये यूरो एचडी का मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि इसमें डॉलर है। तो कल छः बजे की न्यूज़ थी, तो छः बजे का मैं यहाँ पे चार्ट ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ये छः बजे का है, सॉरी छः बजे का नहीं, यूरो एचडी ये रहा, ये वाला देखेंगे तो ये वाला जो कैंडल आपको इतना बड़ा सा दिख रहा है ये छः बजे का है। और टाइम फ्रेम आपको कितना रखना है, पाँच मिनट का सिर्फ रखना है, ठीक है, सिर्फ पाँच मिनट का। अब यहाँ पे देखिए कितना मूवमेंट आया है, यहाँ पे मार्केट चल रहा था और अचानक से जो है ना कि यहाँ तक आ गया छियालीस पिप का, मतलब आप समझ रहे हैं कि आपका कैपिटल जो है फिफ्टी परसेंट यहाँ पे ग्रो हो गया, सिर्फ कुछ एक दो मिनटों में आपका यहाँ से यहाँ तक मूवमेंट आया। बस आपको कैप्चर करना है, कैसे करना है अभी मैं आपको तरीका बताऊंगा, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए। उसके बाद आप दूसरा भी पेयर उठा के देख लीजिए जहाँ पे डॉलर हो, मतलब जीबीपी जीबीपी यूएसडी है, ठीक है, ये भी आप यहाँ पे देख लीजिए शाम के छः बजे। तो शाम के छः बजे वाला कैंडल ये वाला है, आप देखिए इसमें कितना मूवमेंट आया हुआ है। आप यहाँ से पकड़िए सीधा सीधा सैंतालीस पिप का इसमें भी मूवमेंट आया हुआ है। अभी और आप यहाँ पे जिसमें डॉलर हो N Z D U S D है, इसको आप पकड़ लीजिए, जहाँ जहाँ डॉलर रहेगा ना वहाँ वहाँ उतना मूवमेंट आएगा। देखिए ये छः बजे का है कैंडल है, यहाँ पे कितने पिप का मूवमेंट आया है, छब्बीस सत्ताईस पिप का, ठीक है। इसी तरह से आप जिसमें डॉलर रहेगा U S D C A D, ये आप पकड़ लीजिए। छः बजे का कौन सा होगा, ये वाला है, ठीक है। यहाँ से मूवमेंट ये यहाँ तक गया, कितने पिप का मूवमेंट आया है यहाँ पे आप देखिए, बीस इक्कीस पिप का मूवमेंट, मतलब ऐसा मिनटों में आ गया। तो अब हम इतना मूवमेंट अगर कैप्चर करना है आपको तो तरीका क्या होना चाहिए वो अब आप यहाँ पे समझिए, कैसे ट्रेड आपको प्लान करना है। आपने न्यूज़ यहाँ पे देखा कि न्यूज़ अभी मान के चलिए पंद्रह बज के पचास मिनट हो रहा है, कोई भी मा-, ऐसा मान लीजिए कि ये वाला न्यूज़ है जो कि छः बजे आना है, ठीक है, यहाँ पे छः बजे आना है, वो थ्री स्टार वाला न्यूज़ है, तो यहाँ पे निगेटिव भी आ सकता है, पॉजिटिव भी आ सकता है। तो हमें नहीं पता होता है कि न्यूज़ जब जैसे वहाँ पे पब्लिश होगा वो निगेटिव रहेगा या पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव रहेगा तो मार्केट ऊपर जाएगा, निगेटिव रहेगा तो मार्केट नीचे जाएगा। लेकिन आपको ध्यान देना है कि अगर करेंसी पेयर में, चलिए मैं इसको आपको समझा ही देता हूँ, ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। अगर मान के चलते हैं डॉलर के लिए न्यूज़ है, यूएसडी के लिए न्यूज़ है, और आप अगर U E U R U S D का पेयर देख रहे हैं, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, डॉलर के लिए न्यूज़ अगर यहाँ पे पॉजिटिव आ जाता है, ठीक है, पॉजिटिव, तो डॉलर यहाँ पे पहले नंबर पे नहीं, क्योंकि यहाँ पे बेस करेंसी डॉलर नहीं है, यहाँ पे कोट करेंसी है, तो मार्केट क्या होगा, नीचे जाएगा, ठीक है, मार्केट क्या होगा, नीचे जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डॉलर पॉजिटिव आया है। अगर यहाँ पे डॉलर इस जगह होता, जैसे कि U S D C A D, dollar अगर बेस करेंसी में होता और न्यूज़ पॉजिटिव आई है तो इसका जो प्राइस है वो चार्ट ऊपर जाता, समझ गए होंगे आप। तो कुल मिला के यही इसके उल्टा ही काम करता है, जिसके लिए न्यूज़ रहेगा अगर वो पहले नंबर पर रहेगा तो न्यूज़ के अकॉर्डिंग आपको दिखेगा मार्केट ऊपर और नीचे जा रहा है, अगर ये दूसरे नंबर पर रहेगा तो उसके उल्टा दिखेगा आपको, ठीक है। ये अब मैं आपको आगे बताता हूँ कैसे आपको ट्रेड प्लान करना है। मान के चलते हैं जैसे प्राइस क्या है, सपोज दैट कि अभी छः बजे न्यूज़ आनी है और अभी टाइम क्या हो रहा है, पाँच बज के अट्ठावन मिनट हो रहा है। न्यूज़ कितने बजे पब्लिश होगी, राइट टाइम सिक्स पी एम, ठीक है, ये पब्लिश होगा। लेकिन अभी दो मिनट पहले आपको एकदम एक्टिव हो जाना। मार्केट आप देखेंगे यहाँ पे चल रहा है, ठीक है, इस पॉइंट पे भी मार्केट चल रहा है। तो आपको करना क्या है, जैसे कि अगर जैसे ही छः बजेगा तो मार्केट क्या होगा, अगर निगेटिव रहेगा तो मार्केट गिर जाएगा नीचे, पॉजिटिव रहेगा तो यहाँ से मार्केट ऐसे उठ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। अभी देखिए तो करना क्या है आपको, प्राइस यहाँ पे चल रहा है, है ना, ये आप यहाँ पे देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंस रहता है इसमें। जैसे कि एम टी फाइव में यहाँ पे मैं चार्ट ओपन किया हूँ तो यहाँ पे देखेंगे सतासी एक सौ चौरासी है, अ, किसका है, U S D A U D C A D का, तो यहाँ पे मैं A U D C A D डाल देता हूँ।
ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे प्राइस है सतासी एक सौ निन्यानवे है और यहाँ पे जो प्राइस है सत्तासी एक सौ तिरासी है। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस रहता है एक दो पिप का, तो आपको एम टी फाइव में अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, चार्ट आपको पाँच मिनट का ही रखना है, कभी कभी गलती से एक आध घंटे का सिलेक्ट हो जाएगा तो आपके साथ गलत हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखिए प्राइस अभी यहाँ पे चल रहा है, अभी यहाँ पे पाँच बज के अट्ठावन मिनट हो रहा है, ठीक है। एकदम फास्ट सारी चीज़ें आपको यहाँ पे करनी है। अब यहाँ पे चल रहा है, अगर न्यूज़ पॉजिटिव आई तो मार्केट निकल जाएगा ऊपर। तो आपको करना क्या है, इस लाइन के ऊपर थोड़ा सा ऊपर आपको इस पॉइंट पे क्या करना है, आपको यहाँ पे बाई ऑर्डर पहले से लगा के रखना है और इसके नीचे आपको यहाँ पे सेल ऑर्डर पहले से लगा के रखना है, ठीक है। होगा क्या कि मार्केट अगर निगेटिव हुआ तो बस यहीं से मार्केट नीचे आ जाएगा और ये आपका सेल ऑर्डर लग जाएगा, ये आपका नहीं लगेगा। इसको बाद में आप क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको बताऊंगा, या तो आप वेट भी कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी होता है कि मार्केट नीचे गया तो आपने यहाँ पे सेल ऑर्डर जो लगाया हुआ है उसके साथ साथ उसमें आपने एसएल भी लगाया हुआ है। एसएल कितना लगाएंगे, मान के चलते हैं आपने यहाँ पे इस पॉइंट पे आप सेल लगा रहे हैं, ठीक है। तो आप जहाँ पे प्राइस चला तीन चार पिप का, आप यहाँ पे इस वाले पॉइंट को पकड़ सकते हैं कि मेरा एसएल इतना रहेगा। टारगेट आप पंद्रह बीस पिप का मान के चलते हैं, यहाँ से लेके आप देख लीजिए, जोड़ लीजिएगा, लास्ट वाले जहाँ पे पंद्रह है, ये बारह है, छः हो गया, यहाँ पे जीरो तीन हो गया, तो ये यहाँ तक आ गया आपका कितना, इधर पंद्रह, यहाँ पे तीन, जीरो तीन, तो ये आपका ये बारह पिप का हो जाता है, ठीक है। तो आप मिनिमम पंद्रह बीस पिप का आप यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पे इसके नीचे जब जाएगा तो ही सेल ऑर्डर लगेगा, ऐसा नहीं कि आप यहीं से सेल लगा दीजिए और यहीं से बाई दोनों लगा दीजिए, तो गलत हो जाएगा आपके पास जो है ना कि क्योंकि मार्केट अगर यहाँ से निकलेगा तो इतना बड़ा मूवमेंट आएगा, यहाँ से नीचे जाएगा तो इतना बड़ा मूवमेंट आएगा। तो हम यहाँ पे क्यों लगाएं, हम यहाँ थोड़ा ऊपर से बाई लगाएंगे ताकि वो कंफर्म रहे, जब इधर निकलेगा तो ही हमारा बाई लगेगा, अदरवाइज फिर अगर इस पॉइंट पर रहेगा तो हमारा बाई नहीं लगेगा, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे सेल के लिए भी हो जाएगा। तो अब आपको सेल लगाएंगे तो एसएल बस इसके ऊपर रखना है, टारगेट आपको लंबा रखना है। अगर आप यहाँ पे बाई लगा रहे हैं तो एसएल जो है ना कि एसएल आपका नीचे ही रहेगा, थोड़ा सा आपका यहाँ पे एसएल हो जाएगा और टारगेट आप पंद्रह बीस पिप का यहाँ पे आप ऐसा पकड़ सकते हैं, कितना यहाँ पे आपका ये टारगेट ऐसा रख सकते हैं। तो होगा क्या कि जैसे यहाँ पे अगर ये ऊपर निकला तो आपका टारगेट हिट करेगा, या तो टच करा के थोड़ा एसएल, क्योंकि एसएल भी आपके लिए भी आपको रेडी रहना पड़ेगा, ठीक है। तो एसएल थोड़ा सा चला जाएगा, अदरवाइज ये टारगेट हिट हुआ और मार्केट जैसा कभी मैंने आपको शुरू में दिखाया तो होता क्या है कि मार्केट फिर से दोबारा नीचे आएगा, तो अब अब की बार जो है कि आपका यहाँ पे सेल वाला भी लग जाएगा और सेल वाला भी टारगेट मिल सकता है आपको। तो दोनों जगह आपने देखा कि यहाँ पे भी ऊपर गया तो ऊपर प्रॉफिट, नीचे गया तो नीचे वाला प्रॉफिट। तो इस तरह से आप यहाँ पे कर सकते हैं। अभी देखिए आपको ऑर्डर लगाना कैसे होता है। देखिए प्राइस अभी यहाँ पे चल रहा है, अब आपको यहाँ ऊपर से बाई लगाना है, ठीक है। बहुत जगह आप ट्रेडिंग करते होंगे तो वहाँ पे आप लिमिट ऑर्डर प्लेस करते होंगे, लेकिन यहाँ पे लिमिट ऑर्डर जब भी आप प्लेस कर बाई के लिए करना चाहेंगे तो नीचे से आपको बाई करना पड़ेगा, तो आपको लिमिट ऑर्डर नहीं प्लेस करना है। तो अब आपको यहाँ पे बाई स्टॉप का ऑप्शन मिलता है, क्या मिलेगा, बाई स्टॉप का, ठीक है। और अगर आपको नीचे वाला यहाँ से सेल लगाना है तो कौन सा ऑप्शन चूज करना होगा आपको, यहाँ पे सेल स्टॉप का। ये मैं आपको अभी चल के दिखाता हूँ मोबाइल स्क्रीन पे एम टी फाइव पे, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन आपको यूज करना है, मतलब ये बाई के लिए आपको बाई स्टॉप का ऑप्शन यूज करना है और सेल के लिए आपको सेल स्टॉप का ऑप्शन यहाँ पे यूज करना है, क्योंकि आप नीचे से सेल लगाना चाह रहे हैं, ठीक है, दोनों। अब आपको एस एल भी आपको लगाना पड़ेगा और यहाँ पे आपको टी पी भी लगाना पड़ेगा। कैसे, चलिए आपको मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने एम टी फाइव ओपन कर लिया है और यहाँ पे आपको यूरो एस डी का यहाँ पे दिख रहा है। चलिए यूरो एस डी में आपको मैं लगा के दिखाता हूँ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसी में ट्रेड करते हैं। तो मान के चलते हैं यहाँ पे यूरो एस डी आप देख लीजिए, जैसे कि ये अभी ये प्राइस चल रहा है, आपको यहाँ पे सेल लगाना और यहाँ पे ऊपर आपको बाई लगाना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम देखते हैं तो प्राइस जो है कि आपको यहाँ पे दिखेगा, ये आप यहाँ पे देखिए ये ये प्राइस चल रहा है यहाँ पे। तो अब आपको यहाँ पे मार्केट एग्जीक्यूशन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे बाई स्टॉप करना है, ठीक है। बाई स्टॉप का मतलब है कि आप ऊपर जो भी करंट प्राइस चल रहा है उसके ऊपर से आप यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो आपको बाई स्टॉप पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे प्राइस आपको डाल देना है। कितना प्राइस है अभी यहाँ पे one point zero six six one चल रहा है, ठीक है, सिक्स जीरो ऐसा चल रहा है। तो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा वन पॉइंट जीरो सिक्स ऐसा सिक्स थ्री डाल दीजिए, ठीक है। तो अभी देखिए जैसे कि यहाँ पे है, इस वाले प्राइस पर भी आप लगाना चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे बढ़ा के लगाना है, मतलब वन पॉइंट जीरो, ये आप देखिए यहाँ पे सिक्स जीरो तो हमने यहाँ पे सिक्स थ्री कर दिया, ठीक है। अब आपको यहाँ पे प्लेस कर देना। उसके पहले आपको देखिए यहाँ पे एस एल का दिख रहा है और यहाँ पे टी पी का दिख रहा है, तो एस एल भी आपको यहाँ पे लगा देना है। एस एल आपको कहाँ पे लगाना है, जो भी करंट प्राइस चल रहा है, ठीक है। जैसे ऑर्डर ये वाला यहाँ से लग जाएगा, ये बाई ऑर्डर यहाँ पे लगेगा, तो एस एल आपका यहाँ पे चार पाँच पिप का पकड़ लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। तो एस एल आपको इसी तरह से यहाँ पे सेट करना है, वन पॉइंट जीरो सिक्स सिक्स यहाँ पे फाइव नाइन ऐसा कर दीजिए, ठीक है। तो अब यहाँ से थोड़ा सा प्राइस ऊपर हो गया, इस वजह से यहाँ पे लग नहीं रहा, तो आपको यहाँ पे सिक्स फोर करना पड़ेगा या फाइव कर दीजिए, तो यहाँ पे देखिए आ गया। तो इस तरह से आपको क्या करना है, एस एल आपका लग गया, उसी तरह से आप यहाँ पे टीपी लगाइए। टीपी मान के चलिए हमें यहाँ पे अगर मैं लॉन्ग बाई कर रहा हूँ तो यहाँ तक मैं अगर लेके चल रहा हूँ पंद्रह बीस पिप का, तो अभी मान के चलते हैं यहाँ पे आ जाएगा अड़सठ सौ, अड़सठ सौ मान लीजिए। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, TP one point six eight double zero ये टीपी लग गया और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ऐसे प्लेस कर दूंगा। तो हमारा ये बाई स्टॉप है, मतलब हमारा कहाँ कहाँ ऑर्डर, ऑर्डर लगेगा, यहाँ पे ऑर्डर बाई का लग जाएगा, एसएल नीचे का हो जाएगा और टीपी यहाँ तक का हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अगर इस पॉइंट पे मुझे सेल लगाना है तो ये one point zero double six zero है, ठीक है। तो यहाँ मैं क्या करूँगा, बाई स्टॉप की जगह यहाँ पे मैं सेल स्टॉप पे जाऊँगा और यहाँ पे मैं प्राइस डालूंगा वन पॉइंट डबल जीरो सिक्स। तो देखिए अभी हमने यहाँ पे प्राइस क्या कर दिया, one point zero six six zero, ठीक है। यानी मैं यहाँ से यहाँ पे लगा रहा हूँ। उसके बाद अभी मुझे एसएल लगाना होगा। एसएल लगाने के लिए आपको थोड़ा सा मतलब यहाँ पे हमारा एसएल मतलब शॉर्ट होगा यानी सेल होगा, हम यहाँ पे ऊपर एसएल लगाएंगे, कितना आ रहा है एसएल one point double six three. तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, one point zero double six three लगा दूंगा और टेक प्रॉफिट मैं कहाँ पे लगाऊंगा, यहाँ पे पंद्रह बीस पिप का यहाँ पे, मतलब ये चौंसठ सौ मान लीजिए, one point zero six four zero. तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा one point zero six four zero, ठीक है। यहाँ पे मैं कर दूंगा प्लेस। तो यहाँ पे मेरे क्या होंगे, दोनों ऑर्डर लग जाएंगे और जैसे ही अगर ऊपर निकला तो ये वाला हमारा बाई वाला ऑर्डर हिट हो जाएगा, यहाँ पे लग जाएगा और टारगेट तक पहुँच के हमारा प्रॉफिट हो जाएगा, नहीं तो हमारा छोटा सा एसएल जाएगा। इस तरह से अगर मार्केट नीचे निकला यहाँ पे मार्केट क्या हुआ, नीचे निकला तो हमारा सेल वाला लग जाएगा, अगर ऊपर गया तो हमारा थोड़ा सा एसएल जाएगा, अदरवाइज हमें बहुत अच्छा टारगेट यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों कंडीशन है, मार्केट ऊपर गया तो ऊपर प्रॉफिट, नीचे गया तो नीचे प्रॉफिट। तो इस तरह से हम क्या करेंगे न्यूज़ के हिसाब से, क्योंकि हमें न्यूज़ का नहीं पता रहता कि मार्केट जो है कि आई मीन न्यूज़ निगेटिव आएगी या पॉजिटिव आएगी, तो हम दोनों तरफ ट्रेड लगा के रखते हैं। जैसे अगर ऊपर निकला तो ऊपर प्रॉफिट, नीचे निकला तो हमारा नीचे की तरफ प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये स्ट्रेटजी बहुत ही अच्छा काम करती है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ओक्टा एफएक्स डू प्राइम का, आप चाहें तो डू प्राइम में कर लीजिएगा। कोई भी दिक्कत है तो आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, अकाउंट ओपनिंग में, डिपॉजिट में, विड्रॉल में। आपको अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही कैसे ट्रेड करना है, या फिर अगर आपको कोर्स परचेज करना है, आपको शुरू से सीखना है, मैंने आप कोर्स में बहुत ही डिटेल में सारी चीज़ें मैंने आपको समझाई। अगर आपको कुछ भी नहीं पता है forex के बारे में तो भी आप समझ सकते हैं, सीख सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मैंने अपना हेल्पलाइन नंबर जो है आप समझिए टेलीग्राम यूजर नेम जो कि मैं पर्सनल भी यूज करता हूँ, तो वो आप जाके मुझसे वहाँ पे बात कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप लिंक से साइन अप कर लेंगे, डिपॉजिट कर लेंगे तो मैं अपने ग्रुप में भी आपको ऐड कर सकता हूँ। तो उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर इन अदर टॉपिक से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.